Merry Go Art channel पे आप सभी का स्वागत है और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ पिक्चर puzzle. ये देखिए आपके सामने मैंने एक पिक्चर puzzle रखा है जिसमें कि अभी मैंने सबको जोड़ रखा है। आप देख सकते हैं कि ये पीस पीस है। तो इसे कैसे बनाया गया है मैं बताती हूँ। आप देख देख सकते हैं कि यहाँ पर एक फ्रेम है। तो ये फ्रेम कैसे बनाया गया है सबसे पहले इसे समझ लीजिए। ये एक Cardboard है और इस Cardboard पे हमने किनारे से Cardboard का ही एक टुकड़ा लिया है बराबर में, इधर भी और इधर भी, और उस चारों को हमने जोड़ दिया है और बीच में एक कलर Paper पेस्ट कर दिया है। और इस तरह से आप देखिए यहाँ पे कि इस तरह से यहाँ पे एक ये फ्रेम तैयार हो चुका है। जैसे एक फोटो फ्रेम होता है उस तरह का एक फ्रेम बहुत सुंदर तैयार हो चुका है। और आप इसे किसी भी कलरफुल कागज से इस तरह से सजा दीजिए। अब हम एक Cardboard लेंगे जो कि इसी साइज का होगा। ये जो हमने बीच में फ्रेम रखा है इस साइज का होगा और उसके ऊपर किसी भी लाइट कलर का कलर Paper चिपका देंगे। मैंने येलो Paper चिपकाया है और उसके ऊपर हम अपने पसंद का कोई भी कैरेक्टर, कोई जरूरी नहीं कि हम कार्टून कैरेक्टर ही बनाएं, हम कोई भी पिक्चर बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक कार्टून कैरेक्टर बनाया है। ये कार्टून कैरेक्टर मुझे बहुत पसंद है और इसे हम लोग फिर क्या करेंगे, इस कार्टून कैरेक्टर पे हम लोग Scale से इसकी साइज को नाप लेंगे, साइज ले लेंगे और उसे पीस करने के लिए पहले इस पर पेन से हम लोग मार्क बना लेंगे। आप देखिए यहाँ पर मैंने आठ पीस में यानी कि एट पीस में इसे बांटा है, one two three four five six seven eight. और अब इसे मैं एक बड़े सीजर से इसे कट कर ले रही हूँ। इसे काटने में थोड़ी कठिनाई होती है, लेकिन इसे हम बराबर में कट कर लेंगे। और ये देखिए ये जो हमने पीस था उसे सारा काट लिया है। ये कुल एट पीस है यानी कि आठ टुकड़े हैं। अब हम इन्हें यहाँ पे एडजस्ट करेंगे, क्योंकि ये puzzle है है ना, तो इसे हम यहाँ पर बैठाएंगे और देखेंगे कि किस तरह का हमारा ये कार्टून कैरेक्टर फिट होके लगता है।
चूँकि <clears throat> इसे मैंने बनाया है और मैंने बहुत जल्दी इसे शेप कर लिया, फिट कर लिया सही तरीके से। अगर इसे शायद मैं भी एक दो दिन के बाद बनाऊं तो इतना जल्दी फिट ना कर पाऊं। तो ये एक बहुत ही अच्छा puzzle है। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि आपको फ्रेम एक ही बार बनाना है। इसका जो फ्रेम है बस आपको एक बार बनाना है और उसके बाद इस फ्रेम के ऊपर आप जितने प्रकार का पिक्चर, जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पर इसके पहले भी मैंने एक कार्टून कैरेक्टर बनाया हुआ था, ये दूसरा बनाया, और एक फ्रेम पे हम जितना भी चाहें उतने पिक्चर का puzzle बना सकते हैं और खुद भी इंजॉय कर सकते हैं, अपने दोस्तों को भी के भी साथ इंजॉय कर सकते हैं। और इसमें भी और अच्छी बात होगी कि अगर हम छोटे बच्चों का चाहते हैं कि वो शेप के बारे में, साइज के बारे में, कलर के बारे में, बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानें, तो हम इस तरह का एक पिक्चर puzzle उनके लिए भी बना सकते हैं और उनको पढ़ाई में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको आज का ये craft बहुत अच्छा लगा होगा और आप भी इसे बनाएंगे। अगली बार फिर मैं आऊँगी किसी नए craft के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।